Shri Education.
नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल जिसका नाम है श्री एजुकेशन। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम स्टैटिक जीके का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर करने वाले हैं, जो कि है भारत में प्रथम महिला। जितनी भी भारत में प्रथम महिलाएँ हैं, जिस भी क्षेत्र में महिलाओं ने फ़र्स्ट अचीवमेंट किया हुआ है तो वो हम इस वीडियो में कवर करेंगे। देखिए, स्टैटिक जीके में जो ये पोर्शन होता है, भारत में प्रथम महिलाओं के नाम, भारत में प्रथम पुरुषों के नाम, भारत में सबसे ऊँची जगह, ऊँचा नीचा, तो इस दोस्तों ये सब क्वेश्चन जो है हर एग्जाम में आपको मिल जाते हैं। तो ये ऐसे क्वेश्चन है, एक बार आप याद कर लीजिए तो अगर कोई भी गवर्नमेंट की तैयारी आप कर रहे हैं, कोई भी गवर्नमेंट का एग्जाम देने वाले हैं, उनमें कहीं ना कहीं आपको ये मिलते रहते हैं, तो बार बार आपको याद नहीं करना पड़ता। और ये होते ये बहुत सारे होते हैं, तो हमने रिसर्च करके जो एग्ज़ाम में बहुत बार पूछे जाते हैं उनका कलेक्शन हम लाए हैं आपको। ये बहुत ज़्यादा नहीं है, ये मीडियम में है। हम इस वीडियो में वही कवर कराएँगे जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये ऐसे इंपॉर्टेंट है, इसका आप एक नोट्स बना के अपने पॉकेट में रख सकते हैं कि कभी भी कहीं भी ट्रेवल कर रहे हैं तुरंत आप देख सकते हैं, ताकि ये सब जो क्वेश्चंस हैं आपके एग्ज़ाम में जब आएँ आप छोड़े ना उन्हें, आसानी से सॉल्व कर सकें। देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन है, बहुत इजी क्वेश्चन है कि भारत की सबसे पहली महिला राष्ट्रपति कौन थी? प्रतिभा से देवी सिंह पाटिल है। तो ये एक इजी क्वेश्चन है, शायद सब जानते हो। दूसरा क्वेश्चन है कि नोबेल पुरस्कार से सम्मानित प्रथम भारतीय महिला कौन सी? तो ये मदर टेरेसा थी। तो मदर टेरेसा को मिला था शांति के क्षेत्र में मिला था, मतलब पीस में मिला था, 1979 में मिला था, ठीक है। तो नोबेल प्राइज आप कर लीजिए दोस्तों, नोबेल प्राइज से कम से कम एक क्वेश्चन तो आपको हर एग्जाम में मिलेगा। नोबेल प्राइज के फैक्ट और जो लेटेस्ट जो एग्जाम देने वाले हैं आप उसमें देख लीजिए करंट में किसको मिला हुआ वो याद कर लीजिए। ऐसा ये वीडियो हमने बनाया हुआ है, आप हमारे चैनल पर जा सकते हैं नोबेल प्राइज़ पर। इंडिया में कोई भी एग्जाम हो, नोबेल प्राइज़ का जो भी क्वेश्चन आएगा उस वीडियो में से आएगा, ये तो मेरी गारंटी है। वो वीडियो आप देख लीजिए, नौ दस मिनट का होगा, उससे आपका पूरा नोबेल प्राइज़ कवर हो जाएगा। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूंगा। देखिए, उसके बाद क्वेश्चन है कि भारत की प्रथम आईपीएस महिला कौन थी? ये किरण बेदी हैं। जो किरण बेदी हैं ये प्रथम आईपीएस महिला हैं और यही हैं जिनको पहला रमन मैग्सेसे अवार्ड मिला हुआ है। आगे बताएंगे। महिलाओं में प्रथम महिला शासिका कौन थी? रजिया सुल्ताना। तो ये देखिए दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि ये पहली महिला शासिका कौन थी? रजिया सुल्ताना। पहली मुस्लिम महिला शासक कौन थी? रजिया सुल्ताना थी। ये किस में थी? ये दिल्ली सल्तनत में थी। दिल्ली सल्तनत में जो गुलाम वंश, जो स्लेव डायनेस्टी चल रही थी, उसमें हमने आपको बताया था कुतुबुद्दीन ऐबक जो था वो तो गौरी का गुलाम था, मगर कुतुबुद्दीन का एक और गुलाम था जिसका नाम था इल्तुतमिश। तो कुतुबुद्दीन का जो गुलाम था, कुतुबुद्दीन ऐबक का जो गुलाम था जिसका नाम था इल्तुतमिश, उसकी एक बेटी थी जिसका नाम था रजिया सुल्ताना। तो ये दिल्ली डायनेस्टी जब चल रही थी उसमें जो पहला वंश था गुलाम वंश, उसमें ये फिफ्थ नंबर, पाँचवें नंबर पे जो सुल्तान थी वही थी। इसने चार साल राज्य किया था, 1236 से 1240 तक इसका राज चला था। उसके बाद इसकी हत्या कर दी गई थी। उसके बाद एक क्वेश्चन है ये, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? एनी बेसेंट उनका नाम था, एनी बेसेंट। उसके बाद क्वेश्चन है, उसके बाद एक क्वेश्चन है, मिस वर्ल्ड से सम्मानित प्रथम महिला कौन थी? उनका नाम था रीता फारिया। रीता फारिया को 1966 में ये दिया गया था, 1966 में मिस वर्ल्ड का खिताब मिला था। तो याद रखिएगा ये मिस वर्ल्ड है, अगर मिस यूनिवर्स होता तो उसका आंसर होता सुष्मिता सेन, जिनको 1994 में मिला था। देखिए मिस यूनिवर्स खिताब जीतने वाली प्रथम महिला कौन थी? सुष्मिता सेन है। जबकि मिस वर्ल्ड रीता फारियन जीता था 1966 में, और मिस यूनिवर्स किसने जीता? सुष्मिता सेन ने। कब जीता था अगर ये पूछ लिया जाए 1994 में, ये आपसे नहीं पूछता, डेट नहीं पूछेगा। तो देखिए अब तक ऐसी दो महिलाएँ हैं इंडिया की जो मिस यूनिवर्स बन चुकी हैं। पहली तो ये सुष्मिता सेन थी, उसके बाद 2000 में, सन 2000 में लारा दत्ता थी, ठीक है, लारा दत्ता। जबकि मिस वर्ल्ड की बात करें तो पाँच इंडियन वुमेन्स वो बन चुकी हैं, जिनमें एक ऐश्वर्या राय भी है जो दूसरे नंबर पे थी। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, प्रथम महिला केंद्रीय मंत्री कौन थी? मतलब लेडीज कैबिनेट मिनिस्टर कौन थी? ये राजकुमारी अमृता कौर थी, राजकुमारी अमृता कौर। उसके बाद देखिए क्वेश्चन है, प्रधान प्रथम भारतीय महिला प्रधानमंत्री कौन थी? तो श्रीमती इंदिरा गांधी। ये बहुत इजी क्वेश्चन है, श्रीमती इंदिरा गांधी। और यही ऐसी प्रथम महिला थी जिनको भारत रत्न मिला हुआ है, ये फर्स्ट लेडी है जिन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया है। और प्रथम महिला मुख्यमंत्री, उनका नाम था सुचेता कृपलानी, ये फ्रीडम फाइटर थी। सुचेता कृपलानी जो है, इनको ये मतलब हमारी क्या थी, पहली मुख्यमंत्री थी, कहाँ की? उत्तर प्रदेश की। इनके हस्बैंड का नाम है जे बी कृपलानी, शायद आप जानते हो जे बी कृपलानी, या इनको बोला जाता है आचार्य कृपलानी। तो ये इसलिए फेमस है, इन्होंने एक किताब लिखी है, गांधी नाम की किताब लिखी है, जो बहुत फेमस है। आपसे जब बुक और उसके ऑथर के बारे में पूछा जाता है तो इनका नाम जरूर आता है। इन्होंने बहुत सारी किताबें लिखी हैं जिनमें फेमस है गांधी किताब है। किसने लिखी? जेबी जेबी कृपलानी, जो इसके हस्बैंड है सुचेता कृपलानी के। उसका क्वेश्चन है कि प्रथम महिला राज्यपाल, किसी भी वो स्टेट की जो पहली राज्यपाल थी, उनका नाम क्या था? लेडीज़, वो सरोजिनी नायडू था। कहाँ की थी? ये भी उत्तर प्रदेश की थी। उसके बाद देखिए, ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित प्रथम महिला कौन थी? आशा पूर्णा देवी। आशा पूर्ण देवी ऐसी महिला थी जिन्होंने सबसे पहले, सबसे ऐसी महिला थी जिनको सबसे पहले ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला हुआ था। उसका क्वेश्चन देखिए, नौका द्वारा संपूर्ण विश्व की परिक्रमा करने वाली प्रथम महिला कौन थी? उज्ज्वला पाटिल उनका नाम था। 1988 में किया था इन्होंने, नौका नाव के द्वारा पूरे विश्व का भ्रमण कर लिया था, मतलब समुद्र के रास्ते से। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, भारत की प्रथम आईएएस महिला कौन है? वो अन्ना जॉर्ज है, उनका नाम अन्ना जॉर्ज है। ये पहली आईएएस ऑफिसर हैं। और आईपीएस हमने आपको बताया है, वो किरण बेदी हैं। उसका क्वेश्चन है, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला कौन थी? ये इनका नाम था बछेंद्री पाल। बछेंद्री पाल थी जिन्होंने जो सबसे पहले माउंट एवरेस्ट पर चढ़ी थी, लेडीज थी। उसके बाद देखिए जो अगला क्वेश्चन है, दो बार माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला कौन है? ये संतोष यादव है। संतोष यादव ऐसी महिला है जो दो बार इस पे चढ़ चुकी है माउंट एवरेस्ट पे। आप याद रख सकते हैं कि इनको एक बार में तसल्ली नहीं हुई, एक बार में संतोष नहीं हुआ, दो बार चढ़ी तो संतोष यादव याद हो जाएगा। उसका क्वेश्चन है कि सार्वजनिक सेवा हेतु रेमन मैग्सेसे अवार्ड से किसको नवाजा गया फ़र्स्ट टाइम? तो किरण बेदी जी को नवाजा गया फ़र्स्ट टाइम 1994 में, ठीक है। उन्नीस सौ चौरानवे में किरण बेदी को रेमन मैग्सेसे अवार्ड मिला था, ठीक है। देखिए जो रेमन मैग्सेसे अवार्ड है ये ये फिलीपींस के जो राष्ट्रपति थे, सेवन्थ नंबर पे जो राष्ट्रपति थे, जिनका नाम था रेमन मैग्सेसे, उन्हीं की याद में ये दिया जाता है। ये देखिए कुछ क्षेत्रों में दिया जाता है, जैसे गवर्नमेंट सर्विस में दिया जाता है, पब्लिक सर्विस में दिया जाता है, ए, मतलब जो ऑफिसर होते हैं गवर्नमेंट जॉब करते हैं, उनको जो देश के लिए करते हैं उनके लिए दिया जाता है, ठीक है। और जो लीडरशिप होते हैं उनके लिए दिया जाता है, और जो इमर्जिंग लीडरशिप होते हैं, मतलब नया उभरता सितारा लीडरशिप, उसको भी मिलता है। इसी बीच में उस उसको मिला था जो दिल्ली का मुख्यमंत्री हैं, दिल्ली के, के, केजरीवाल, उनको भी मिल चुका है ये। अगर इसके बाद हम वीडियो बनाएँगे जो पुरुषों वाली बात, जब अगर पुरुषों वाला पूछा होता तो उनका नाम विनोबा भावे था, उनका नाम क्या था? विनोबा भावे था। उनको पहले मिला था, मतलब पुरुषों में मिला था, ठीक है। अगर सबसे पहले बात की जाए तो सबसे पहले उन्हीं को मिला था, किसको? विनोबा भावे को। वो हम बताएँगे आपको जब हम वीडियो वो पुरुषों वाली बात चलेंगे। अभी तो फीमेल वाली हो रही है, फर्स्ट फीमेल, जब फर्स्ट मैन आएगी बात या फर्स्ट इन इंडिया वाली बात आएगी तो मैं उसमें बताऊंगा। देखिए अगला क्वेश्चन है कि सर्वोच्च न्यायालय में प्रथम महिला न्यायाधीश, महिला न्यायाधीश कौन थी? उनका नाम था फातिमा बीबी था, ठीक है। तो ये सुप्रीम कोर्ट में पहली न्यायाधीश थी जिनका नाम था फातिमा बीबी, और यही पहली मुस्लिम ऐसी थी जो किसी भी न्यायालय में न्यायाधीश थी। इसका देखिए क्वेश्चन है, प्रथम महिला मुख्य न्यायाधीश। तो ये क्वेश्चन है कि पहली चीफ जस्टिस किसी भी हाई कोर्ट की पहली चीफ जस्टिस कौन थी? उनका नाम था लीला सेठ। ये 1991 में थी दिल्ली हाई कोर्ट की। उसके बाद देखिए, जो पहली महिला लोकसभा अध्यक्ष कौन थी? मतलब लोकसभा की स्पीकर सबसे पहले लेडीज़ कौन थी? उनका नाम था मीरा कुमार। ये मीरा कुमार कुमारी ये थी। इन, ये हमारी क्या थी? पहली लोकसभा अध्यक्ष थी। अभी भी इस समय प्रेजेंट में भी लोकसभा अध्यक्ष लेडीज़ हैं, जिनका नाम है सुमित्रा महाजन, जिनका नाम है सुमित्रा महाजन। अभी करंट में सुमित्रा महाजन है लोकसभा की अध्यक्ष। उसका देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ओलंपिक के बारे में। ओलंपिक खेलों में भाग लेने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? वो उनका नाम था मेरी लीला राव, रो या राव, ठीक है? मेरी लीला राव उन्नीस सौ बावन में इन्होंने भाग लिया था, कुछ भी जीती नहीं थी, मगर ये एक ऐसी महिला थी जो पहली ऐसी महिला थी भारत की ओर से जो जिन्होंने ओलंपिक में भाग लिया था। उसके बाद देखिए, ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि ओलंपिक खेलों में ए, कोई भी पदक जीतने वाली पहली महिला कौन थी? तो उनका नाम था Karnam Malleswari. S S C C H S का जो एग्जाम हुआ था उसमें बहुत बार पूछा गया था कि कर्णम मल्लेश्वरी जो हैं वो क्या करती हैं, किस खेल से रिलेटेड हैं? तो वो वेट लिफ्टर हैं, ठीक है, वो वेट लिफ्टर हैं। अब सिडनी में जो ओलंपिक हुआ था उन्होंने इस इन्होंने जीता था, ब्रॉन्ज मेडल जीता था इन्होंने, ब्रॉन्ज मेडल जीता था, ठीक है। ये तो जो इम्पोर्टेंट इंपॉर्टेंट लड़कियाँ हैं खेल से संबंधित हैं और या लड़के हैं, उन्हीं के बारे में आपसे पूछता हूँ, घुमा फिरा क्वेश्चन पूछता है। ये पूछा जाता है कि ये किस गेम से रिलेटेड रखती हैं, ये सब पूछा जाता है, ठीक है। उसके बाद देखिए, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? तो ये कमलजीत संधू थी, जो कि धावक थी, मतलब दौड़ थी, दौड़ती थी। और ये 400 मीटर की गेम में 1970 में इन्होंने स्वर्ण पदक जीता था। किसमें? एशियाई खेलों में। याद रखिए, ये ओलंपिक नहीं, ये एशियाई खेल है, एशियाई खेलों में। उसके बाद दादा साहेब फाल्के पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम भारतीय नायिका कौन थी? देविका रानी रोरिका जो थी, इनको सबसे पहले दादा फाल्के, दादा साहब फाल्के पुरस्कार मिला हुआ था। उसका देखिए, दिल्ली के तख्त पर बैठने वाली पहली महिला सुल्तान, वो हमने बताया रजिया सुल्ताना। रजिया सुल्ताना ये क्या थी? दिल्ली के तख्त पर बैठी या कोई भी क्वेश्चन पूछा है, पहली मुस्लिम शासिका, कुछ भी पूछे जैसे आप, इसका आंसर ये होगा। किसी तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है। तो ये क्वेश्चन थे भारत में पहली फर्स्ट जो महिलाएँ हैं वो कौन-कौन सी हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद वाले वीडियोस में मैं बताऊंगा आपको कि भारत में प्रथम पुरुष या भारत में प्रथम या भारत में सबसे बड़ा क्या है, सबसे छोटा क्या है, ये सब इंपॉर्टेंट जो स्टैटिक जीके में पूछे जाते हैं ये मैं कवर कर दूंगा। इनमें हम आपको वही बताएंगे जो एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। ऐसे तो बहुत सारे हैं, इतना याद करते करते हालत ख़राब हो जाती है, मगर हम वो वाली चीज़ें आपको बताएँगे जो एग्ज़ाम में ज़्यादातर पूछी जाती हैं। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिएगा। अगर आप हमारे नए व्यूअर्स हो तो हमारे चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको हमारे चैनल से बहुत अच्छे अच्छे वीडियो आपके एग्ज़ाम के रिलेटेड मिलते रहेंगे। आपके स्क्रीन पर चार वीडियो आ रहे हैं, ये आपके एग्ज़ाम के रिलेटेड ही हैं, आप इन पर क्लिक करके देख सकते हैं। हमारे ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।